Hello aspirants, welcome to anybody can learn GK. आज हम डिस्कस करने वाले हैं इंडिया की GDP के बारे में। इंडिया की जो GDP इस साल की First Quarter में फाइनेंशियल ईयर 21 में जो गिर, सबसे बड़ी गिरावट आई है that is minus twenty three point nine percent. इसके क्या कारण है इंडिया की GDP इतनी ज़्यादा नीचे गिर गई है, उसके आज हम डिस्कस करेंगे। जो अप्रैल, अप्रैल से लेकर जून तक के मंथ का जो First Quarter है, जो इंडिया की जो GDP गिरी है वो इतिहास में सबसे बड़ी गिरावट है, दैट इज 23.9% की गिरावट हुई है। और बात करेंगे जो क्वार्टरली रिपोर्ट है और जो पिछले सालों के रिकॉर्ड्स हैं उसको इंडिया इस बारी के रिकॉर्ड से कंपेयर करेंगे तो इंडिया की GDP सीधे सीधे यहाँ पर डिक्लाइन हो गई है, जो कि बहुत बुरी खबर है इकोनॉमी के लिए। और अगर बात करें कि इंडिया की GDP का जो ये परसेंट कैलकुलेट हुआ है ये कैसे कैलकुलेट होता है, तो आपको मैं बता देती हूँ। इसमें क्या होता है, जो हम Personal और पब्लिक जो consumption करते हैं, जैसे कि आप जो स्पेंडिंग करते हैं, खर्चा करते हैं, वो सब इसमें इंक्लूड होता है। और जो गवर्नमेंट जो एक्सपेंडिचर करती है, जैसे रोड्स बनाने, ब्रिजेस बनाने, हॉस्पिटल बनाने, उसमें जो खर्चा आता है वो भी यहाँ पर इंक्लूड होता है। और बात और साथ में इंक्लूड होता है पब्लिक प्राइवेट जो investment होती हैं, एफ डी आईज होती हैं, निवेश होते हैं, वो भी इसमें इंक्लूड होता है। और इसमें जो एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट जो है वो इंक्लूड होता है। जो इंडिया के एट प्रेजेंट जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट एक्सपोर्ट है वो नेगेटिव में चल रहा है, जो क्योंकि इंपोर्ट हमारा जो है वो ज़्यादा है एज़ कंपेयर टू एक्सपोर्ट। जो इन सभी चारों चीज़ों को मिला के क्या आता है हमारे पास, GDP निकल के आती है। अब बात करेंगे डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर में कि कितनी कितनी कॉन्ट्रैक्शन आई है यहाँ पर और किस सेक्टर ने गेन किया है। जो माइनिंग सेक्टर है, जो कोयला खदान का जो काम है, उसमें 23.3% की गिरावट आई है और जो गैसेस में आई है वो 7% तक की गिरावट आई है। जो पब्लिक डोमेन में है 10.3% की गिरावट आई है। सबसे बड़ी गिरावट किस में आई है, कंस्ट्रक्शन सेक्टर में, दैट इज 50.3% तक की गिरावट आई है, जो कि सबसे बड़ी गिरावट है। अगर बात करें हम रियल सेक्टर की, रियल एस्टेट सेक्टर की, जो है 5.3% तक की गिरावट आई है। अब बात करेंगे इंडस्ट्री सेक्टर की। जो इंडस्ट्री सेक्टर है, आपको पता ही है कोविड नाइन्टीन की वजह से 2 महीने जो कंप्लीट लॉकडाउन रहा है, उससे three thirty eight point one percent तक की GDP जो है वो गिरी है। बात करेंगे सर्विस सेक्टर, सर्विस सेक्टर भी बहुत बुरी तरह प्रभावित हुआ है, दैट इज 20.6% परसेंट की गिरावट हुई है। और मैन्युफैक्चरिंग में भी जो माल जो बनता है वो भी कम हुआ है, दैट इज़ 39.3%। जो इंडिया की GDP है ना, उसमें ये सब चीज़ें इंक्लूड की जाती हैं, हमारे मैन्युफैक्चर क्या हुआ है, सर्विस क्या हुआ है, कितने गुड्स प्रोड्यूस हुए हैं एक साल में, वो सब यहाँ पर इंक्लूड होता है। और एग्रीकल्चर जो एक एकमात्र सेक्टर है जिसमें कि गेनिंग हुआ है, दैट इज़ 3.4% की गेनिंग हुई है। और जो होटल सेक्टर है, जो ट्रेड सेक्टर है, जो कि रेस्ट, वो फोर ट्वेंटी फोर परसेंट तक की यहाँ पर गिरावट देखी गई है, क्योंकि ये सब बंद रहे हैं। अगर हम बात करेंगे पिछले क्वार्टर्स की, तो आप ये देख, देख सकते हैं कि सर्विस सेक्टर भी पॉजिटिव में था, एग्रीकल्चर भी और होटल्स भी। बात करेंगे माइनिंग, ये सब बाकी सब सेक्टर्स देखो, आप देख सकते हैं कि सारे के सारे सेक्टर ये क्या थे, पॉजिटिव में थे। स्टूडेंट, आप हमें फॉलो करना ना भूलें हमारे YouTube channel that is anybody can learn G K. आप हमें फॉलो करना ना भूलें हमारे Instagram, फेसबुक और टेलीग्राम ग्रुप पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। हम हर टाइप ऑफ एग्ज़ाम की तैयारी कराते हैं, चाहे वो बैंक हो, एसएससी हो, रेलवे हो, पीसीएस हो या फिर यूपीएससी हो, उस टाइप के एग्ज़ाम की हम तैयारी करवाते हैं। अब बात करते हैं कि ये जो गिरावट आई है ये क्या पहली बार आई है, क्या इंडिया की हिस्ट्री में कभी इतनी गिरावट आई है, कभी माइनस में गिरावट आई है? तो जी हाँ, ये 40 साल के बाद ऐसा हुआ है कि इंडिया की GDP जो है वो माइनस में आई है। जैसे कि आपको फिगर दिखाती हूँ, 1979 टू 1980 में क्या थी इंडिया की जो GDP थी वो माइनस फाइव पॉइंट टू परसेंट थी और अब प्रिडिक्ट की जा रही है कि ये माइनस फाइव परसेंट तक की इंडिया की GDP इस बार साल की रहेगी, जो कि बहुत बुरी फिगर है। और हम चाहते हैं कि हमारी फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी बन जाए, तो हमें उसके लिए बहुत से काम करने होंगे। अब बात करते हैं जी सेवन कंट्रीज से इंडिया को कंपेयर करते हैं, तो आप देख सकते हैं इंडिया की जो जी सेवन से कंपेयर है तो इंडिया की सबसे बड़ी गिरावट GDP जो है वो कम हुई है एज़ कंपेयर टू हम यूके देखें, फ्रांस देखें, इटली देखें, कनाडा देखें, जर्मनी, यूएस, जापान, और जो चाइना है वो सिर्फ ग्रो कर रहा है एट प्रेजेंट, जो कि 3.2% के साथ रिकवर कर रहा है इन GDP में।
बात करें कि इंडिया जो अभी हमने डिस्कस किया है कि सिर्फ जो एग्रीकल्चर सेक्टर है वो ग्रीन में है, बाकी सारे सेक्टर जो हैं वो रेड हैं, जो कि जो कि कंस्ट्रक्शन सेक्टर है जो सबसे ज़्यादा नीचे गिरा हुआ है। और बात करेंगे जो डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ हैं उसमें भी ये सारी फिगर जो GDP है वो डिक्लाइन हो रही है। ब्राज़ील में देखेंगे तो 0.3% से गिरावट हो रही है, लेकिन जो चाइना है वो 3.2% से ऊपर है। आप सोच रहे होंगे कि इंडिया में ही हुआ है, नहीं, ये बाकी कंट्रीज़ में हुए हुआ है। आप देख सकते हैं जो जापान की GDP जो है 27.8% से कॉन्ट्रैक्ट हुई है First Quarter में। अब बात करेंगे डिफरेंट डिफरेंट कर्व्स की, जो आप देख सकते हैं जो पिछले क्वार्टर की जो GDP थी वो थी 3.1%, लेकिन अब कितनी है three point twenty three point nine percent. देखिए वैसे तो आप पिछले साल में, पिछले सालों को अगर हम देखें, पिछले क्वार्टर्स को देखें तो इंडिया की GDP कम होती जा रही है, लेकिन ये क्या है सबसे नीचे आ चुकी है। और जो जॉबलेस कर्व है वो बढ़ता ही जा रहा है। पहले जून में क्या था, जनवरी में क्या था 7.22%, लेकिन अब कितना है 23.48%, जो कि बहुत बड़ी फिगर है कि अनएम्प्लॉयमेंट रेट इंडिया में बहुत बढ़ चुका है। ये सब आपको पता है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से जो महामारी है उसकी वजह से सब काम रुक चुके हैं। रुके नहीं हैं तो रुके नहीं कह सकते आप, स्लो डाउन कह सकते हैं कि ये सेक्टर सभी के सारे सारे सेक्टर स्लो डाउन हो चुके हैं। बात करते हैं आईएमएफ की। आईएमएफ ने प्रेडिक्शन की है जो इंडिया की GDP है वो 1.9% से ग्रो होएगी और जो बाकी चाइना है वो 1.2% से ग्रो होएगी और जो बाकी जो कंट्रीज़ हैं वो जो है माइनस में जा रहे हैं। बात करेंगे स्टेट वाइज अनएम्प्लॉयमेंट की तो आप ये फिगर्स देख सकते हैं। जैसे कि आप जानते हैं दो महीने जो अन जो जो सारा सेक्टर जो बंद रहे हैं उसकी वजह से ये गिरावट आई है। आप देख सकते हैं जो क्वार्टर पिछले ही पिछले साल का जो क्वार्टर देखें 2019 का तो 2.7% से India's economy ग्रो कर रही थी, जो कि अब डाउन हो चुकी है। ये 40 साल में सबसे बड़ी गिरावट है जो इस साल में हुई है। और जो ये सेक्टर्स हैं और हमारी जो जीवीए है ग्रॉस वैल्यू एडेड वो भी 22.8% हो चुकी है। और जो लॉकडाउन की वजह से है, गवर्नमेंट ने पहले ही बोला था कि हम 65% तक की इकोनॉमी जो है वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगी। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ लाइक करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हम आपके पास अच्छे से अच्छा कंटेंट ला पाएँ। और थैंक यू.